नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, दैनिक सवेरा में आपके लिए बड़ी खबर आई है और ये है एचएसएससी भर्ती की जो लिखित परीक्षा है, यानी कि ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियों के लिए जो सीईटी का एग्ज़ाम होना है उसी के लिए ये बड़ी खबर आई है। तो साथियों देख सकते हैं, जो नई पॉलिसी ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियों के लिए बनाई जा रही है वो मंत्रिमंडल से मंजूर हो गई है। एक दो दिन में अधिसूचना भी जारी कर दी जाएगी। टीचर्स भर्ती में सीईटी लागू नहीं होगा। सामाजिक आर्थिक मानदंड के लिए जो नई शर्तें हैं वो क्या रहने वाली हैं वो भी इसमें बताई गई हैं। ये देख सकते हैं, परिवार के उद्देश्य के लिए जो परिभाषा है वो पुरुष उम्मीदवार के लिए क्या रहेगी, अविवाहित महिला उम्मीदवार के लिए क्या रहेगी, विवाहित महिला उम्मीदवार के लिए क्या रहने वाली है, तलाकशुदा, यानी कि हर कैंडिडेट के लिए अब साथियों जो प्रोसेस बनाया जा रहा है वो सभी प्रोसेस, सभी कैंडिडेट उस प्रोसेस के अंदर आ रहे हैं। यानी कि पहले जो हर प्रकार की कंडीशन थी वो लागू नहीं थी, अब सभी प्रकार की कंडीशन इस नोटिस में बताई गई हैं। जो पिता की मौत बयालीस साल की उम्र करने उम्र होने से पहले और पहला या दूसरा बच्चा हो उसकी कंडीशन भी बताई गई है। टपरीवास से संबंध रखता हो या विमुक्त जाति से संबंध रखता हो तो उसको भी पाँच परसेंट नंबर देने की बात कही गई है। ग्रुप सी व ग्रुप डी के लिए, ग्रुप सी के लिए बारहवीं, ग्रुप डी के लिए दसवीं या कम योग्यता ज़रूरी है। सीईटी के लिए ग्रुप सी डी, ये साथियों देख सकते हैं कि अगर कैंडिडेट इस साल दसवीं कर रहा है तो इसी साल वो कैंडिडेट सीईटी के अंदर बैठ सकता है। यानी कि साथियों नाइन्थ क्लास पास करने के बाद कैंडिडेट सीईटी के अंदर बैठ सकता है। अगर उसकी एज पूरी हो चुकी है यानी कि वो एलिजिबल है आवेदन करने के लिए तो नाइन्थ क्लास पास करते ही कैंडिडेट बैठ सकता है, क्योंकि टेंथ में जैसे ही वो एडमिशन लेगा तो अपीयरिंग के तौर के ऊपर उसका फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। ये प्रोसेस अब से पहले हरियाणा या एचएसएससी के किसी भी भर्ती में नहीं होता था, लेकिन अब ये प्रोसेस सीईटी के जो भर्तियां हैं ग्रुप सी और ग्रुप डी की, इनमें लागू कर दिया गया है। तो साथियों बड़ा अपडेट है ये। दूसरा ये भी है कि 40 और 50 परसेंट नंबर अनिवार्य कर दिए हैं। 50 परसेंट जनरल कैटेगरी वालों के लिए और 40 परसेंट रिजर्व कैटेगरी वालों के लिए अनिवार्य कर दिए गए हैं नंबर। तो ऐसे ही अपडेट साथियों और भी आपको दिए जाएंगे, क्योंकि आज जो कैबिनेट मीटिंग होने वाली है उसमें क्या डिसीजन रहता है उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा। जैसे ही साथियों कोई अपडेट आएगा तुरंत आप तक शेयर कर दिया जाएगा। रेगुलर सबसे पहले जानकारी के लिए चैनल के साथ बने रहें। वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।